साथियों नमस्कार, हमारी चैनल रमन विध्यारती में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज की वीडियो हिंदी के सरल सब्द लिखना सीखें हिंदी के सरल सब्द लिखना सीखें कि आज की वीडियो में आज का पहला सब्द है जो की बहुत ही बोदने में सरल है, कहने में सरल है, पढ़ने में सरल है और लिखने भी भी सरल है तो लिखेंगे सबसे पहला सब्द सरल ठीक है, सा, रा, और ला, सरल ठीक सरल के बाद में अगला सब्द रहेगा सरलता सरा आप भी हमारे सासा लिखते रहे हैं हमारे साथियों की सिकायत रहती है कि सर आप बहुत तेज लिखते हैं हम आपके साथ लिख नहीं पाते हैं तो आराम आराम से लिखेंगे ताकि आप हमारे साथ लिखते चलें सरल सरलता और अगला सब्द लिखेंगे विकास विकास लिखिए वा में छोटी की मात्रा वी का में बढ़या की मात्रा का और स विकास विकास के बाद में अगला सब्द है विशेश विशेश लिखिए वा में छोटी की मात्रा वी शा में एकी मात्रा और श बीच वारा सा यानि ये सा रहेगा तालब सा ठीक है और बाद वारा सा ये मुर्धन सा रहेगा ध्यान रखेंगे ठीक है विकास और विकास में द्यान र करेंख रहा होगा हमार साथ में और अगले सब्द की और चलते हैं अगला सब्द है इसलिए इस लिए के छोटी ये और साइस ला में जोटी की मातराली और ए इसलिए ठीक है के बाद में अगला सब्ध है इन की इन की छोटी और न इन का में बड़ी की मात्रा की इन की के बाह्द में अगला सब्ध है उनकी छोटा हूँ कि और ना उन लिवर का में बड़ी की मात्रा की उनकी के बाद में अगला सिभी अरचना और चाहरक नाम में आकंत्रा ना रचना तो उम्मीद करते हैं इस स्पीड डास आज सही होगी आप हमारा साथ लिख रहे होंगे तो कमेंट करके बताएं कि स्मीड हमारी यह ठीक है कि इससे और द्हार थित करें ठीक है नामें एकी मात्र govern ने क promise के बाद में अगला सब्दें विभाग विभाग लिखेंगे अगला सब्द है विशए लिख लिखे आप फिरविशए वा में छोटी की मात्र और मुद्धन इसा रहेगा ध्यान रखें ठीक है और या विशए के बाद में समाज लिखेंगे समाज में दंत सा रहेगा स मा में बड़या की मातरा मा और ज समाज समाज लिख लिए दिया और फिर लिखेंगे हम लोग जीवन जा में बड़ी की मात्रा जी वा नावन वा और नावन जीवन ठीक है फिर है भारत भा भा के साथ आ का उचान तो भा में आ की मात्रा रहेगी भा अरातारत भारत भारत के बाद में विशाल लिखेंगे विशाल वा में छोटी की मात्रा और विशाल में हमें साथ केते हैं ठीक है विशाल विशाल के बाद में अगला सब सहायक सहायक में दंतसा रहेगा सहा में आ की मात्रा और कायक, सहायक और अगला सब्द है नामक नामक लिखेंगे नामे आकी मात्रा ना मा और कामक नामक नामक भी लिख लीजिए अब लिखेंगे महान मा हा में आकी मात्रा और ना महान महान के बाद में लिखिए हमारा हा महा में बड़े आकी मात्रा मारा में आकी मात्रा रा हमारा शब्दों के उच्चार्ण पर ध्यान दीजिए और अक्षरों की बनाबट पर ध्यान दीजिए ठीक है कौन सा अक्षर कैसे बनाते हैं इस बात पर ध्यान दीजिए और हमारा के बाद में कठिन का लिखेंगे और ठा लिखेंगे ठा में छोटी की मात्रा कठिन ठीक है कठिन के बाद में वाला वाला लिखेंगे वा में आ की मात्रा वा के बाद में अगला सब्द है किया का में छोटी की मात्रा या में बर्या की मात्रा किया किया के बाद में अगला सब्द है अनुवाद अनुवाद लिखेंगे आ ना में छोटे उकी मात्रा अनु वा में बड़े आकी मात्र वा और द अनुवाद के बाद में अगला सब्द है समया सा मा और या समया ठीक है समया के बाद में है इसके इसके लिखेंगे छोटी ई और सा इस का में एकी मात्र के इसके के बाद में अगला सब्द है इनके इनके इ और ना इन का में एकी मात्र के इनके भी आपने लिख लिया होगा आगे लिखिए अपना आ और पाप ना में आकी मात्रा ना अपना के बाद में अगला सब्द लिखेंगे धारन धा में आकी मात्रा धा अरा और अड़ा धारन भी आपने लिख लिया होगा आगे लिखेंगे धारणा यहां पर धारण लिखा है अब हम धारणा लिखेंगे धा में आकी मात्रा धा और धार अला में आकी मात्रा धारणा के बाद में है साधारण साधारन लिखेंगे सा में आकी मातरा धा में भी आकी मातरा साधा रा और अनारन साधारन साधारन के बाद में कारण कारण लिखेंगे का में आकी मातरा का रा और अना कारण कारण के बाद में वतन लिखेंगे वा और त और ना वतन वतन के बाद में अगला सब्द है मानव मानव मा में आकी मात्रा मा और ना और वा मानव के बाद में अगला सब्द लिखेंगे समान समान स मा में बड़े आकी मात्रा मा और न समान के बाद में अगला सब्द है समझ आप हमारे साथ लिख रहे होंगे ऐसी उम्मीद करते हैं सा मा और जह समझ समझ के बाद में अगला सब्द है रखना नारा खा रख नामे आकी मात्रा ना रखना के बाद में अगला सब्द रहेगा करना कर और रखना में अगला सब्द है अनेक आ अगला अगला सब्द है धर्ती धा और अधर तामे बड़ी की मात्रा ती धर्ती के बाद में आकाश अकाश लिखेंगे बड़ा का में बड़ी की मात्रा और श अकाश अकाश के बाद में अगला सब्द है आस्मान आस्मान लिखेंगे बड़ा आ और साश मा में बड़ी की मात्रा मा और न आस्मान आस्मान के बाद में है बडलना बा द और ला बडल ना में आकी मात्रा ना बडलना और अगला सब्द है बनकर बा का ना बन का राकर बनकर के बाद में कमल कमल लिखेंगे यहाँ पर जगह थोड़ी है आगे लिखेंगे तो लोग मिला के लिख देते हैं थोड़ा का मा औरल कमल कमल के बाद में अगला सब्द है सागर सागर लिखेंगे सा में बड़े आकी मात्रा सा गार अगर सागर सागर के बाद में नदिया ना दा में छोटी की मात्रा या में बड़े आकी मात्रा नदिया के बाद में है दुनिया दा में छोटे उकी मात्रा दू ना में छोटी की मात्रा नी या में बड़या की मात्रा या दुनिया के बाद में होकर हा में ओकी मात्रा हो काराकर होकर फिर है जगत जगत लिखेंगे जगत के बाद में अगला सब्द रहेगा दिखाना दा में छोटी की मात्रा दी खा में बड़या की मात्रा खा ना में बड़या की मात्रा ना दिखाना दिखाना के बाद में अगला सब्द है मानव मा में आ की मात्रा मा ना और वा मानव मानव के बाद में है चाहत चा में चाह और ताहत चाहत के बाद में अगला सब्ध है चाहता यहाँ पर हमने चाहत लिखा अब हम लिखेंगे चाहता चा में आ की मातरा और हा चाहता में बड़े आ की मातरा चाहता ठीक है यहाँ पर जब ता में आ की मातरा जुड़ गई है तो चाहता हो गया ठीक चाहता के बाद में चाहिये चा में आ की मातरा और हा में छोटी की मातरा और ए चाहिये अगला सब्ध है संसार सा में अंकी मात्रा या कहें अनुसार बिंदू फिर सा में आकी मात्रा सा और संसार अगला सब्ध है प्रकास पा में पदेन राप्र का में बढ़्याकी मात्रा का और तालव विष्षा प्रकास के बाद में हम लोग चलते हैं अगले पेज पर आप भी अपना पेज पलट लेजिए और कमेंट्स करके बताईए क्या आज की स्पीड ठीक है इतनी ही तेरी लिखे हैं या कुछ स्पीड बढ़ाएं या थोई कम करें या आपको बताना है कमेंट्स करके तो अगला सब्द लिखते हैं अमर अमर लिखेंगे आ मा और अमर अमर के बाद में है मानवता मानवता लिखेंगे मा में बढ़या की मात्रा माना और वा मानव और ता लिखेंगे साथ में शब्द बन जाएगा हमारा मानवता के बाद में अगला सब्द है कविता का वा में छोटी की मात्रा कवि ता में बढ़या की मात्रा ता कविता कविता के बाद में अगला सब्द है सरिता सा रा में छोटी की मात्रा सरी ता में बढ़या की मात्रा ता सरिता सरिता के बाद में अगला सब्द हमोग लिखेंगे लिखना ला में छोटी की मात्रा ली और खा लिख ना में आ की मात्रा ना लिखना लिखना के बाद में अगला सब्द है शरण शरण शा रा और अला शरण शरण के बाद में रहना रा और हा रह ना में आ की मात्रा ना रहना के बाद में अगला सब्द लिखेंगे मानना आप भी हमारे सासा लिखते रहें लिखेंगे मानना मा में बड़ आ की मात्रा और ना मान ना में आ की मात्रा ना मानना मानना के बाद में अगला सब्द लिखेंगे हम लोग भावना ठीक है तो यह लिखते हैं पहले मनाना मनाना लिखेंगे मानना हो गया अब मनाना मा ना में बड़े आक्की मात्रा ना मना मना ना में आक्की मात्रा ना मनाना ठीक है यहाँ पर हमें मानना मा में आकी मातरा लिखी और यहाँ पर हमें मा में आकी मातरा नहीं लिखी मा यहाँ पर नामें आकी मातरा नहीं लिखी यहाँ पर हमें नामें आकी मातरा लिखी लिख लिजे आप सोचना लिखेंगे सा में ओकी मातरा सोच और ना में आकी मातरा ना सोचना समझना के बाद में अगला सब्द है बहुत बहुत के बाद में नवी ना में बड़ी की मातरा और ना नवीन ठीक है नवीन के बाद में अगला सब्द लिखेंगे हम लोग नूतन ना में बड़ी की मातरा नूत और नातन नूतन के बाद में लगन लगन के बाद में अगला सब्द रहेगा यूवक यूवक लिखेंगे यूवन के बाद में अगला सब्द लिखेंगे लेकिन लेकिन ला में एकी मातरा ले का में छोटी की मातरा की और ना लेकिन लेकिन के बाद में आद मी आद मी लिखेंगे बड़ा आ द मा में बड़ी की मातरा मी आद मी आद मी के बाद में अगला सब्द रहेगा हमारा महा राजा महा राजा लिखेंगे मा हा में आ की मातरा महा रा में बड़ी आ की मातरा रा जा में भी बड़ी आ की मातरा जा राजा महा राजा महाराजा के बाद में अगला सब्द रहेगा चपरासी चा और पचप रा में बढ़ी आकी मात रा सा में बढ़ी एकी मात रासी चपरासी चपरासी के बाद में अगला सब्द सरकारी सा रासर का में बढ़ी आकी मात रहेगा सरकारी के बाद में अगला सब्द हालत हालत के बाद में अगला सब्द रहेगा हमारा कीमत कीमत के बाद में कीमती लिखेंगे का में बड़ी कीमात्रा की और मा कीमता में बड़ी कीमती के बाद में अगला सब्द रहेगा हमारा कीमत सब्द लिखेंगे मेहनत मा में एकी मात्रा और हा मेहन ना और तानत मेहनत मेहनत के बाद में सजावट सा जा में बड़ी कीमत्रा सजावट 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 सब्द के बाद में अगला सब्द लिखेंगे पहचान पा और हापह चा में बड़ी कीमत्रा जा और न पहचान पहचान के बाद में लिखेंगे राजन रा में बड़ी कीमत्रा जा और न जन राजन के बाद में अगला सब्द रहेगा लाकर के बाद में सामने सामने में दंतिसा रहेगा जिसे बोल चाल की भाद सा में सपेरा वाला सा कहते हैं और सजावट में भी दंतिसा ही रहेगा यहने की सपयावाला सा ठीक है और चलिए आगे बढ़ते हैं अगरा सब्द है समान समान लिखेंगे सा मा में बड़या की मातरा समा और न समान समान के बाद में सामना सा में बड़या की मातरा सा और म साम ना में बड़या की मातरा न सामना सामना के बाद में अगला सब्द है सेना सा में एकी मात्रा से ना में आकी मात्रा ना सेना सेना के बाद में अगला सब्द है धनवान धा और ना धन वा में बड़े आकी मात्रा वा और ना धनवान धनवान के बाद में अगला सब्द है लालच लिखेंगे ला में बड़े आकी मातरा ला फिर ला और चालच लालच लालच के बाद में अगला सब्द है मिलना मा में छोटी की मातरा मी और ला मिल ना में आकी मातरा ना मिलना मिलना के बाद में अगला सब्द रहेगा मिलता आप लोग लिखते रहे हमारे साथ साथ में मा में चोटी की मातरा मी और ला मिल ता में आ की मातरा ता मिलता के बाद में मिलन मा में चोटी की मातरा मी और ला और ना मिलन मिलन के बाद में है हजार ह जा में बड़े आकी मात्रा जा और हजार के बाद में कहना का और हा कह ना में आकी मात्रा ना कहना के बाद में है कितना का में छुटी की मात्रा की कितना के बाद में है साधन सा में आकी मात्रा साधा और नाधन साधन के बाद में अगला सब्द रहेगा अमीर अमीर लिखेंगे छोटा आ मा में बड़ी की मात्रा मी और अमीर अमीर के बाद में विन्ती लिखेंगे वा में छोटी की मात्रा वी और नाविन ता में बड़ी की मात्रा ती विन्ती विन्ती के बाद में अगला सब्द है आप के बड़ा आ और पाप कामे एकी मातरा के आपके फिर है आ और पाप नामे एकी मातरा ने अपने अगला सबद हम लोग लिखेंगे अगला सबद है लिखना लिखना लिखेंगे ला में छोटी एकी मात्रा लि और खा लिख ना में आकी मात्रा ना लिखना फिर है देखना दा में एकी मात्रा दे और खा देख ना में आकी मात्रा ना देखना अगला सब्ध है पायल पा में बड़या की मात्रा पा या और लायल पायल पायल के बाद में अगला सब्ध लिखेंगे हम लोग मालिक मा में बड़या की मात्रा और ला में छोटी की मात्रा और क मालिक मालिक के बाद में अगला सब्ध है शरद शर्द लिखेंगे श शर्द में हमेशा तालब शा लिखें और रा और दा शर्द फिर है शार्दा शार्दा में भी तालब शा, शा में बढ़या की मात्रा और अशार दा में बढ़या की मात्रा दा शार्दा फिर दिमाग दा में छोटी की मात्रा दी मा में बढ़या की मात्रा मा और गा दिमाग एबाद में चिराग चा में छूटी की मात्रा ची रा में बढ़या की मात्रा और गा चिराग तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो जिसमें हम लोगों ने हिंदी के सरल सब्द लिखना सीखे उमिद करते हैं आपने भी हमारे साथ सा लिखा होगा और आज हमने स्पीड बहुत कम रखी थी हमने आराम आराम से लिखा ताकि आप लोग भी हमारे साथ लिख पाएं हमारे बहुत से साथियों को सिकायत रिती है कि सर आप बहुत जल्दी जल्दी लिखते हैं हम आपके साथ लिख नहीं पाते हैं आप कहते तो हैं हमारे साथ लिखे लेकिन हम लिख नहीं पाते हैं तो इसलिए हमने आज बड़े आराम आराम से लिखा था उम्मिन करते हैं आपने भी हमारे साथ लिखा होगा तो लाइक कर देना हमारे इस वीडियो को और हमारे चैनल रमन विध्याति को सब्सक्राइब भी कर लिजिए मिलेंगे हमारे एगली वीडियो में तब तक लिजा हिंद जाए हिंदी